तो हेलो एब्रिवन कैसे आप सभी I hope आप सभी अच्छे होंगे स्वस्त होंगे तो वाँज एक बार फिर स्वागा थैं आपके अपने यूटूब चैनल पर हैसिदी आप एक रेलमी 8 मुवाइल फोन का यूज करते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिएगा और इसी तरह की नेनी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए So guys, बिना किसी तेरे के वीडियो को स्टार्ट करते है Auto Call Recording वाले Option को Enable करने के लिए आपको एक करना है आपको Simply अपने Mobile Phone वाला Application कर लेना है Open Then आप देखेंगे Right Hand Side Corner पर आपको 3 dots हो रहे होंगे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने 3 options खुल कर आ जाएंगे Call History, Settings, Help and Feedback आपको एक करना है, आपको बीच वाले Option यानि की Settings पर करना है, क्लिक Then आप इस परकार के Interface पर Transfer हो जाएंगे यहाँ पर देखेंगे, आपको कई सारी Other Settings सो हो रही होंगी आपको यहाँ पर एक सेटिंग दिखाई दे रही होगी, Call Recording आप कर देंगे इस पर क्लिक, इस पर क्लिक करने के बाद आप फिर से आजाएंगे Second Interface पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको कुछ इस परकार का Interface नजर आएगा यहाँ पर आप देख रहे होंगे, Numbers Not in Your Content आप इस पर करेंगे, क्लिक और इस पर क्लिक करते ही, आपके सामने इस पर करगा, पॉप अप आएगा आप Always Record पर क्लिक कर देंगे, और आपका जो recording वाला option है, वो enable हो जाएगा लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप बोई number record कर पाएंगे, जो की unknown number से आपके mobile phone पर call आएगी और जो आपके content list में save number है, वो यहाँ पर automatically record नहीं होंगे, तो चलिए आप मैं बताता हूँ, उसे आप कैसे record कर पाएंगे जैस इसी के नीचे आप देखेंगे, selected numbers, आप इस पर करेंगे click, always record selected numbers, तो आप इससे करेंगे enable, यहाँ पर एक pop-up आएगा, आप इस पर कर देंगे, okay, then guys, यहाँ पर आप देखेंगे, choose a content, आप इस पर click करेंगे, यहाँ पर आपके content list में जितने भी number save है, वो सारे यहाँ पर सो होंगे, आप जिन भी specific number की call recording चाहते हैं, आप उस पर करेंगे click, और बो number कुछ इस परकार से यहाँ पर save हो जाएंगे, so guys, यहाँ पर एक बहुत अच्छा feature है, कि हमारी calls record नहीं होंगी, जिस भी number को हम record करना चाहते हैं, कोई specific number, जो कि हम चाहते हैं, नहीं record होना ही सिरफ उसे आप save कर लेंगे, और आप एक automatic call recording चालू हो जाएगी, so इस परकार से आप realme 8 mobile phone में automatic call recording को चालू कर सकते हैं, I hope दोस्तों यह छोड़ी से वीडियो आपके लिए useful रहोगी वीडियो पसंद आई हो, तो like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, और इस इतर कि भढ़ाएब से उसे उसे झालू होगी गना दोस्तों यह र kraちゃん के साथ share कैजिए8-5 दोस्तों के कि प्सक्तों कर साथ